आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ और यह हमें figure दिया हुए ठीक है यह जो field हमारा है X equals to 0 से X equals to 2 cm तक ही है यह केकप है मतलब यहाँ पे दिया है plane के perpendicular direction मतलब outdoor direction में है ठीक है नाओ the electron is detected as point q on the screen placed at 8 cm away from the point s तो इस 8 point से यहाँ पे यह q point को q point पे जा रहा है ठीक है हमें निकालना है the distance d between the point p and q तो हमें distance d निकालना है point p और q के बीच में ठीक है हमें दिया है electron का charge दे दिया 1.6 into 10 के पावर minus 19 and the mass of the electron दिया हुआ है ठीक है तो इससे बनाने के लिए हमने पहले आपको एक concept सिखाता हूँ ठीक है यह है यह सरकल है ठीक है और इस सरकल में electron will move कर रहर है ठीक है इसमें क्या है electron ठीक है और इसका radius हम आ रहर है ठीक है तो इसका माल लाते है velocity वी इस direction में ठीक है तो दोगो और जो हमारा magnetic field है magnetic field है upward इस plane के perpendicular है ठीक है यह हमारा magnetic field B है ठीक है तो अब दोखो V cross B करेंगे जब V cross B करेंगे तो किदर force लग रहा है V cross B करेंगे तो इस पर यह electron है force V cross B करेंगे V cross B तो हमारा force आ रहा है inward but due to this electron हमारा यह charge negative तो इसके कारण इस पर force किदर लाएगा इधर यह force होगा F और F equals to कितना होगा Q into V into V अब इस force को अगर यह force इधर लग रहा है तो इसको कौन balance करेंगा एक circle में move fix करेंगा इस पर force इधर लग रहा है तो इस पर एक centrifugal force लगा MV square by R जो net force होता है यह किदर होड़ लगता है इस direction में ठीक है तो हम यहां से बोल सकते है Q V V equals to क्या आएगा MV square upon R ठीक है अब देखो यहाँ पे R equals to क्या लग सकते है R equals to क्या लग सकते है MV upon Q V तो हमें बस relation find करना है radius और इसके इसके ठीक है MOV divided by qubit ठीक है अब यहां से PE है P equals to क्या होता है MV ठीक है तो kinetic energy और यह momentum में relation क्या होता है P square upon 2M ठीक है P को यहां पे put करेंगे तो यह आजागा kinetic energy का प्रावर तो यहां से हम लिख सकते हैं जो यह आया है हमें यहां पर इसको लिख सकते है R equals to P Y Q B ठीक है तो P को क्या लिख सकते हैं यहां से P को लिख सकते हैं root under 2 times M into K K हमारा kinetic energy represent कर रहा है तो यहां से हमारा radius क्या हो गया यह हो जागा 2 M K divided Q into B ठीक है तो यह हो गया radius ठीक है अब देखो यह particle motion कर रहा है ठीक है तो यह particle motion कर रहा है तो यह कैसे जाएगा यह यह दिया है कि इस जो हमारा यह figure दिया है इस ही में यह क्या कर रहा है कि magnetic filter है ठीक है तो इसका यह यहां से यहां यह distance ुह है यह distance कितना है 2 splendor X llegar यहां से यहां तक x और x 줘 टिःए 2 cm टिकेρέग तो यह कितना एंगल बना रहा है थींटे एंगल बना रहा है ठीक है यह पर्нымиक्राचिकल यहां से स्टार्ट हो रहा है और इसका infrared ये अर ty होएगा अब दोखो magnetic field outward है ठीक है इसका velocity भी इधर है तो तो वी cross B करेंगे तो वी cross B करेंगे तो इसको फोर्स इधर लएगा इसको वैलेंस करने के लिए कौन सा फोर्स लएगा centrifugal force और इसको बहुत सेंट्रिपीटल फोर्स एम्वी स्क्राइब यार तो वहां से हमने निकाल दिया है तो radius equation आगे हमारा root under 2mk divided qb ठीक है यह radius होगा तो हम पहले radius निकाल लेते हैं यह कितना होगा ठीक है तो अब radius निकाल लेकिन हम यहाँ पर फर्मूला में put कर देते हैं ठीक है तो root under two times mass of the electron ठीक है अब यहाँ पर mass of the electron हमें दिया है 9.1 into 10 के पावर मानस 31 तो यह आजागा नाइन पउंट one into 10 के पावर मानस 31 ठीक है अब यहाँ पर हमें kinetic energy दिया है ठीक है 100 electron बोल्ट ठीक है तो यहाँ पर हम put कर देते हैं ठीक है यह आ जागा है हमारा kinetic energy ठीक है अब हमें divided बाटे charge इंटू लिखना है magnetic field ठीक है तो अब हमें charge दिया है charge तो यह होता है 1.6 10 के power minus 19 और यह में magnetic field दिया है 1.5 इंटू 10 के power minus 3 तो यह जागो 1.5 इंटू 10 के power minus 3 into 1.6 इंटू 10 के power minus 19 ठीक है अब इसको calculate कर ले रहा है ठीक है तो यहां से ही हमारा radius equals to आएगा तो यहां से आर का value आता है 2.24 cm ठीक है तो यह हमें radius पता चल गया ठीक है तो यह हमें यह length पता चल गया कि radius कितना होगा ठीक है यह radius तो देखो अभी इस triangle में सप्सित राऊंगल म्यों से इनटीठ लेएंगे सिनटीठ इकोस्तों के लिखते एक सबूल र सीपाना डिक कोई स्ऽीक चीनटी मुश debates है यहां संदीड आहुंखे Ya ठीक है अब यहां से सको cos theta निकालते हैं ठीक है तो यह cos theta क्या होगा यह cos theta हमारा यह distance होगा यह distance ठीक है को सभ你 लिखनेगे तो यह क्या लाइगा माल Self नेता है यह में दे रहा है y ठीक है तो क्या लिनेगे y अपन- यहां से फर्मूला से भी निकाल सकते हैं क्या हो जागा यह इसको हम लिख सकते हैं सबस्क्राइब दसके , यहां से साइन सीक्राइब तो यहां से क्राइब निकालना था है है रूट अंडर one minus sin square theta ठीक है तो अब यहाँ पर cost theta अब यहाँ पर put करता है ठीक है तो root under one minus sin theta का हमने value निकाल चुग है 0.89 तो 0.89 का whole square ठीक है तो अब यहाँ से cost theta आएगा हमारा 0.45 ठीक है यह cost theta आए गया अब इस cost theta क्या करेंगा हम इसमें put कर देंगे ठीक है तो अब देखते हो यहाँ से तो यह हमें y upon r equals to कितना आए 0.45 ठीक है तो हमने क्या किया यहाँ पर हमने y निकल लिया ठीक है तो हम क्या करेंगे r मसे y को minus कर देंगे तो यह distance निकल जाएगा हमारा ठीक है यह distance निकल जाएगा तो यह distance को हमने मान लिया h ठीक है अब दोखो यहाँ से यह हमारा distance h है ठीक है तो पहले हम यहाँ से y calculate कर लेते हैं तो y equals to 0.45 into r का हमने value calculate किया है 2.24 cm तो यह आजाएगा तो y equals to यह आजाएगा यह आएगा 1.008 ठीक है अब दोखो हमें y पता है और यह हमें h निकलना है तो यहाँ से h निकल लेंगे h equals to क्या लिख सकते है h equals to लिख सकते है r minus y तो h हमें पता है 2.24 minus y equals to 1.08 ठीक है 1.008 तो यहाँ से हम h calculate कर लेंगे 1.232 यह हमारा h के value आगया ठीक है अब देखो यह triangle को माल लेती है हमारा a है यह q है और यह b है ठीक है तो यह माल लेते हैं ठीक है तो यहाँ से total यहाँ से 8 cm दिया है तो यहाँ कितना हुगा है 6 cm तो हम यह distance लिख सकते है इसको हम हम x tv है तो यह total यह कितना बच गया ठीक है total D है total D है और हमें D calculate करना है तो यह कितना हो जागा d-h, तो यहां से हम लिख सकते हैं, tan theta equals to,e d-h upon 6, हम धोंगों यहां देखते हैं, ठीक है, यह यहां से theta बना रहा है, ठीक है, और यह क्या है, velocity का direction है, ठीक है, तो इसका मतलब यह क्या हुआ इसका tangent हो हो गया है ठीक है ug YouTube हमेसा क्या होतेww radius के perpendicular ठीक है रीकिटे-अब देखो यह हमारा अगर अगर ठीटा है और यह दोनों पा आललरल है तो यह यह भी ठीटा हो जागा और यह ईसफोटा है और यह 90 हो दोनों 90 डीग्री यह सब्कार कि यह 90 मैंस ठीटा और यह आपस में 90 खिर्ट तो यह 10 2 stabbed जो होगा तो हम क्या करते हैं यहां से 10 3abtså क्रोकड़ करते हैं जो कि ऐसके बराबर वह ठीक है तो हम पहले यहां से 10 3 above to calculate कहें तो यहां से 10 2 एक कॉलिको स्टर लेते हैं यहां से 10 train way to 10 एक डार लिखेंगे तो यह क्या घा है 10 theta equals 2 आगया x upon y ठीक है अब हमने सब का value calculate करके रखाया है ठीक है x हमारा क्या है दिया है question में 2 cm और हमने y का value calculate किया है यह है 1.008 ठीक है यह 10 theta हो गया और इसके बराबर हो गया d minus h upon 6 हमें d निकालना है यहां से ठीक है और हमने h का भी calculate कर लिया 1.232 तो यहां से इसको लिख सकते हैं 2 into 6 upon 1.008 plus h equals to d और हमने d calculate करना है तो यहां जागा 2f divided 1.008 plus h अब h का value कितना है हमारा 1.232 1.232 equals to d तो यहां से d calculate करेंगे तो d equals to हुआ जागा यह prox यह कितना है जागा 13 cm यह हमसे question में पूचा था ठीक है तो यह होगया हमारा question का answer ठीक है इसको और दूसरे तरीका से भी बना सकते थे क्या करेंगे देखो यह हमारा r cos theta है यह length ठीक है तो यह h calculate करेंगे तो h equals to kya लिख सकते है total r है और यह r cos theta है y equals to r cos theta हो जागा तो x equals to directly h equals to kya हो जागा r तो r minus r cos theta हो जागा तो similarly वहाँ से भी calculate कर सकते थे उससे थोड़ा जल्दी हो जाथा ठीक है तो उससे निकालेंगे या फिर ऐसे निकालेंगे दोने होगी same answer होगा तो यह होगया हमारा question का answer classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubt net आप यह whatsapp कीजिए अपने doubts 8444 चार्स उपर